Welcome back students, welcome to gag monster tutorials, आज की इस वीडियो में हम कोई programming नहीं सीखेंगे, even we are gonna start to learn how to create netbeans shortcuts, हम इस वीडियो में netbeans में अपने खुद के shortcuts बनाना सीखेंगे, तो netbeans ने वैसे हमें अल्रेडी बहुत सारे shortcuts दिये हुए हैं, shortcuts का use करके हम जो programming है वो अपनी fast कर सकते हैं और इससे productivity increase होती है, तो we have already lots of shortcuts here, उन में से कुछ में आपको हम already use भी करते हैं, मैं अभी आपको यहाँ पहले भी बता देती हूँ, कुछ previous जो shortcuts हमने use करे हैं, और उसके बाद हम खुद का shortcut बनाना सीखेंगे, तो यहाँ पर देखे कि हमारी class है, class का नाम मैंने my shortcut लिखा हुआ यहाँ पर, public class है, तो पहला shortcut है, अगर हमें public static void main अगर हमें लिखना होता है, तो हम psvm और tab प्रेस करते हैं, तो यह public static void main आ जाता है, दुबारा देखिए, public static void main के लिए, psvm और tab की, public static void main के लिए, उसके बाद देखिए, अगर हमें system.out.println लिखना होता है, उसके लिए हमारे पास है sout, s-o-u-t, s-out tab, system.out.println के लिए, दुबारा देखिए, s-o-u-t, s-out बोलते हैं हम इसको और tab, I hope यह clear हुआ होगा आपको, और देखिए, अगर हमें for loop लगाना है, तो उसके लिए, हम for लिखने के बाद tab प्रेस करते हैं, तो यह पूरा for loop आ जाता है, और यहाँ पर आप initialization, condition और increment आप दे सकते हैं, next देखिए, और if else अगर हमें if statement लगानी है, if के लिए हम use करेंगे if और tab, तो यह if आ गया है, यहाँ पर आप condition दे सकते हैं, और अगर आपको if else दोनों लगाने हैं, तो आप if e और tap प्रेस कर सकते हैं, तो यह if और else दोनों आ चुपके हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप condition दीजिए यहाँ और else, otherwise यहाँ पर आप अपनी statement दे सकते हैं, if or e, if else के लिए, और इसकी बजाए आप proper if else भी लिख सकते हैं, तब भी यह आ जाएगा, दो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, if के लिए सिरफ if tab, if else के लिए if e lse tab, या फिर if e tab, और देखिए यह सारे हम हटा देते हैं, यहाँ से, अगर आपको do loop लगाना है, then do tab, यह देखिए आप पर do while आ गया है, यहाँ पर आप condition दे सकने हैं, और इसके अंदर अपनी statement लिख देख सकते हैं, do while loop है यह, और अगर आपको while loop लगाना है, तो उसके लिए w h हमारे पास है, tab, यह while loop आ चुका है, ऐसे हमारे पास बहुत सारे shortcuts है, try catch अगर आपको लगाना है, उसके लिए try, catch पूरा लिखिए और tab, यह दिखिए try, catch यह आ गया है, यह यूस कर सकते हैं कि यह हमारी class यहां close हो रही है, यह वाली class, इसके बाद नीचे मुझे एक और class बनानी है, class बनाने के लिए I और C, यह हमारा shortcut होता है, यह देखिए यहां पर class बन चुकी है, class में देखिए आप यहां पर नाम देंगे, by default type लिखा हुआ आता है, आप कुछ भी नाम दे सकते ह और यह जो अंदर वाली चीज है, यह जो type bracket braces है, this is, यहां पर यह constructor है, यह इसका जो default constructor होता है, यह वो चीज है, class का नाम आप यह चेंज भी कर सकते हैं, यह already highlighted है, class का नाम देखिए मैंने यहां पर जैसी hello करा, constructor का नाम भी already यहां पर चेंज हो गया है, तो इस तरीके से आ class भी बना सकते हैं, I और C से, तो यह कुछ basic से shortcut से मैंने आपको बताए है, यह already हम use भी करते हैं अपनी वीडियो में, और netbeans जो हमें shortcut देता है, उसकी पूरी लिस्ट अगर आप देखना चाहते हैं, तो आप यहां पर menu देख सकते हैं, यहां पर आपको जाना है tools menu के अंद सबसे last में आपको मिलेगा options, option के उपर आप क्लिक करें, तो यह एक और window आएगी आपके पास यहां पर, option window, इसमें देखें, बहुत सारे आपर tabs हैं, आपको इसमें जाना है editor tab पर, जो यह second वारी tab है, इसके उपर आपको क्लिक करना है, इसके उपर हमने यहां पर क्लिक करा फिर इसके अंदर inner बहुत सारे sub-taps आए हैं, यहां पर देखें, इसके अंदर आपको जाना है code templates के अंदर, सबसे पहले हम tools में जाके option पर क्लिक करेंगे, और option window आने के बाद editor, और उसके अंदर code templates, यह देखें, यह code templates के अंदर, यह जो शूरू से लेकर end तक, यह सारे य यह shortcut जैसे यहां पर लिखा है कि 2AL, यह shortcut यह उसकी पूरी coding है, यह कैसे काम करता है, और मैं आपको यहां पर public static void main आपको दिखा रही हूँ, यह रिखिए, यह है PSVM, highlight हो रहा है यहां पर, तो उसका coding, उसकी जो coding है वो यह रही, public static void main string आपक, यह उसकी पूरी coding है यहां पर, तो जो भी आप यहां पर shortcut use करेंगे, प्रेस करेंगे, उसके बाद tap प्रेस करेंगे, तो उसके corresponding जो उसका text होगा, वो आ जाएगा, और देखिए, यहां पर एक और चीज, नीचे यह जो एक option दिया हुआ है, expand template on, जैसे कि अभी हमने पीछे सारे shortcuts जो देखे थे, तो मैंने shortcut लिखने के बाद tap प्रेस करा था, उसके बाद उसके बाद expand हुआ था, तो यह option भी आप यहां से change कर सकते हैं, कि वो space प्रेस करने पे हो, या space और shift के press करने पे हो, यह अलग-अलग options आप यहां पे change कर सकते हैं, बाई default आपको यहां बड़ टैब मिलेगा, तो आई हो पिए आपको clear हुआ होगा, चलिए अब हम खुद का shortcut बनाना सीखते हैं, टैमो में हम एक program, एक even note का जो program हमने पहले करा था, उसको पूरे program को हम shortcut में convert करके हां try करेंगे, तो चलिए start करते हैं, यहां पर एक program लिखते हैं, even note का, scanner class यूज़ करते हैं, यूजर से input लेने के लिए, यहां पर कुछ भी एक variable का नाम ले लेते हैं, system.in, और एक variable लेते हैं, जिसमें user value एंटर करेगा, और 0 से initialize कर दिया मैंने, then user को message देते हैं, enter a number, और user से input लेते हैं, sc.nextint, अब हम if else यूज़ करते हैं, क्योंकि मुझे साथ में else, अगर हम सिर्फ if प्रेस करेंगे, तो सिर्फ ये वाला आएगा, बट अगर मुझे साथ में else भी चाहिए, तो if e भी use कर सकते हैं, और if else दोनों लिखने के बाद भी हम tap प्रेस कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम चेक करते हैं, if num mod2 is equal to 0, then message का print हो यहाँ पर user के पास even number, और else के अंदर odd number, तो यह हमारा even odd का एक प्रोग्राम है, इसको run करते हैं, enter a number, 67 odd number, और फिर से run करके देखते हैं, इसको, 22 even number, तो यह हमारा प्रोग्राम प्रोपली वर्क करता है, तो इस पूरे प्रोग्राम को यहाँ से यहाँ तक को मुझे shortcut में convert करना है, और दिखिए, अगर हम इसमें एक और point है, अगर हम सिरफ इतना code लेंगे, और shortcut बनाएंगे, तो shortcut में सिरफ यही चीज़ आएगी, उपर वाला जो import statement है, यह नहीं आएगा, तो उसको हमें आलग से लिखना पड़ेगा, तो इसका solution क्या है, कि यह जो हम import statement हमने यहाँ लिखी है, इसको हम इसी के scanner के साथ ही लिख देते हैं, जैसे यहाँ पर देखे, java.util.scanner है, तो मैं यहाँ पर import करने की बजाए, क्यों ना हम यहाँ पर लिखे java.util.scanner, तो यह उपर आप import करें, या फिर यहाँ पर लिखें, दोनों सेम ही चीज़ें, java.util.scanner, तो यह अब हमारा program पुरा complete है, इस पूरे program को हम shortcut में convert करते हैं, तो चलिए start करते हैं, यहाँ पर tools में जाएंगे, options में, और editor में same वही code templates, यह जो हमने पहले देखा था, अब हम इसमें जाएंगे new, हमें new template बनाना है, और shortcut में आपको नाम क्या देना है, क्या abbreviation देना है, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, बस इतना ध्यान दखिए कि जो predefined हैं, जो already exist करते हैं, abbreviations, आप वो use ना करें, तो यहाँ पर हम just example के लिए e o नाम दे सकते हैं, यहाँ पर even odd के लिए, तो मैंने यहाँ पर e o नाम दे दिया है, और ok press कर दिया है, तो जैसे ही ok press करा यह रहा e o लिखावा, अब जब इसको expand करेंगे, तो क्या आएगा वो चीज़ आपको यहाँ पर लिखनी है, इस area में, तो मुझे क्या चाहिए, मुझे पुरा program चाहिए, तो इस program को हम यहाँ से पुरे को cut कर लेते हैं, और यहाँ पर paste कर लेते हैं, यानि कि जब हम e o लिखकर expand करेंगे, तो यह पूरा program हमारा आजाएगा, टाब से, आप यहाँ पर change भी कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर टाब ही रहने दिया है, और उसके बाद, यह नीचे ok का button है, यह screen में I think visible नहीं हो रहा होगा, यह नीचे सबसे नीचे ok का button है, आप यह ok का button प्रेस कर दीजिए, तो बस आपको इतना ही करना है, new में जाना है, abbreviation देना है, और expand करने के लिए जो भी आप जहाते हैं text हैं, वो आपको देना है, और ok प्रेस करना है, तो यह हमारा template एक shortcut create हो गया है, चले इसको try करके देखते हैं, मैंने यहाँ पर E O लिखा और tap प्रेस करा, तो यह देखिए, आप पर यह पूरा हमारा even odd का program आ गया है, यानि कि हमने even odd के program का एक shortcut बना दिया है, अब जब भी आपको यह program लिखना है, आपको बार बार लिखने की ज़रत नहीं है, आप just E O लिखिए, tap प्रेस करिए, तो यह बहुत ही simple है, बहुत ही easy है, shortcuts बनाने, ब I recommend कि जब आप shortcut बनाना शुरू करें, तो already है जो shortcuts दिये हुई आपको, आप इनको study कर ले, explore कर ले, इससे आपको और ज़्यादा help मिल जाएगी, जैसे कि example में देखिए, एक और चीज, जैसे कि हम यहाँ पर system.out.pin यूज करते हैं, s out, यहाँ पर देखिए, करसर यहाँ पर dollar braces के अंदर cursor, यह use होता है, जहाँ पर आपको cursor चाहिए, वहाँ पर आप यह चीज पूट कर सकते हैं, अब भी जो हमने even word का बनाया है, उसमें by default last में cursor आ रहा है, अगर आपको बीच में कहीं चाहिए, तो बीच में आप dollar braces के अंदर cursor लेग सकते हैं, तो यह cursor की position सेट करने के लिए होता है, तो इस तरीके से अगर आप already जो predefined shortcuts इनको study करेंगे, तो आपको बहुत सारी चीजिया और सीखने को मिलेंगी, आप explore कर सकते हैं इसको, तो यह था shortcut बनाने का एक चोटा सा example यहाँ पर, आप इसको और explore करिए, अगर आपको इसमें कोई query है, तो आप comment में and subscribe my channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है, ताकि आपको आने वाली वीडियो की updates, उनके notifications मिलते रहे, and thank you for watching this video, अगर आपके पास अपनी कोई query है, वो भी आप comment box में पूछ सकते हैं, ताकि मैं उसके उपर आपको वीडियो बना कर उसका solution दूँ, thank you